Welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER पर आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स के प्रिपरेशंस भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों, आज हम बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए लेके आए हैं। सभी क्वेश्चंस जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अलाइड में जो हैं पूछे जा चुके हैं ये क्वेश्चंस। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा पहाड़ी गांधी कहलाता है? Who among the following is called Pahadi Gandhi? तो ऑप्शंस है बाबा कांशीराम, ठाकुर दिलीप सिंह, शिवानंद रामोल या फिर भागमल सोठा। तो जल्दी से मुझे बताइए कि इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही जवाब है बाबा कांशीराम। निम्नलिखित में से किसे पहाड़ी गांधी कहा जाता है? तो बाबा कांशीराम। ये क्वेश्चन अभी रिसेंटली बीएड का जो एग्ज़ाम हुआ था, एंट्रेंस टेस्ट हुआ था, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो इम्पॉर्टेंट है, कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि पहाड़ी गांधी जो है, पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम को कहा जाता है। आइए दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें। हिमाचल प्रदेश का मशरूम शहर किसे कहते हैं? मशरूम सिटी किसे कहा जाता है? तो पिछली वीडियो में भी हमने ये डिस्कस किया था। What is called the mushroom city of Himachal Pradesh? Shimla, Solan, Sirmaur या फिर बिलासपुर। तो दोस्तों सोलन को जो है मशरूम सिटी कहा जाता है, सिरमौर को पीच बाउल कहा जाता है, राजगढ़ सिरमौर को। शिमला में क्या है आपके शिमला को जो है सेबों की जो सेब यहाँ पर ज़्यादा उगाए जाते हैं, बिलासपुर में आम की जो खेती ज़्यादा होती है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है कि कौन सा ज़िला जो है किस ज़िले में क्या चीज़ ज़्यादा उगाई जाती है। तो मशरूम सिटी की हम बात कर रहे थे, तो सोलन जो है मशरूम सिटी इसे कहा जाता है। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें। तो अगला क्वेश्चन है, कहलूर रियासत का कौन सा राजा निसंतान मर गया और उसकी मौत के बाद उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष हुआ? Which king of the princely state of Kahlur died childless and after his death there was a struggle for the successor? Mahanchand, Khadakchand, Vijaychand या फिर अमरचंद। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी खड़कचंद। तो जो खड़कचंद थे वो निसंतान मर गए थे और उनकी मृत्यु के बाद क्या है, कौन अगला उत्तराधिकारी बनेगा, उसके लिए काफ़ी संघर्ष हुआ था। जो खड़क सं, जो खड़क चंद है उनका शासन काल की बात करें तो 1824 से लेकर 1839 तक जो है इन्होंने शासन किया था। खड़क चंद के शासन काल को जो है बिलासपुर रियासत के इतिहास का काला युग भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, ये आपने याद रखना है। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि बिलासपुर में किसके शासन काल को जो है काला युग कहा जाता है, तो खड़क चंद के शासन काल को ही काला युग कहा जाता था। खड़क चंद जो है निसंतान मर गया था और उसकी जो मृत्यु के बाद है उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष हुआ था। तो दोस्तों संसारू वजीर की मृत्यु के बाद 1832 में जो है उसका पुत्र जो था विशन सिंह वजीर जो है वो बना था। और फिर उसके बाद जो है रसल क्लार्क उस समय जो है अम्बाला के लेफ्टिनेंट एजेंट हुआ, पॉलिटिकल एजेंट जो है हुआ करते थे। तो ये आपने याद रखना है। मियाँ जंगी को जो है खड़क चंद की मृत्यु के बाद जो है प्रशासन का कामकाज सौंप दिया गया था। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है खड़क चंद के शासनकाल से रिलेटेड। अब बात करते हैं चंबा रियासत के राजा ने किस वर्ष जो है अपनी रियासत के लगभग सारे वन जो है पट्टे पर दे दिए थे। In which year the king of princely state of Chamba gave almost all the forest of his princely state on lease. तो दोस्तों किस वर्ष दिए थे? 1863, 1864, 1865 या 1866? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी 1864 में जो है चंबा रियासत के कौन से राजा थे? तो चंबा रियासत की श्री सिंह, याद रखिएगा चंबा रियासत के राजा श्री सिंह ने 1864 में अपनी रियासत के लगभग सभी वनों को जो है लीज पर दे दिया था। आइए इनके बारे में कुछ डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों 1864 में जो है 99 वर्षों के लिए जो है श्री सिंह ने पट्टे पर अंग्रेज़ों को जो है सभी वन दे दिए थे, जिससे जिससे उन्हें क्या है बाईस हज़ार रुपये वार्षिक आय मिलती थी, वार्षिक पेंशन उनको इसके बदले में दी जाती थी। ठीक है, 1866 में बात करें तो चंबा में उन्होंने एक अस्पताल भी खोला था और 1870 में जो है 32 वर्ष की आयु में उनकी मृत्यु हो गई थी। और दोस्तों श्री सिंह का कोई भी पुत्र नहीं था। तो दोस्तों 1848 में जो है सनंद द्वारा उसके छोटे भाई गोपाल सिंह को 1870 में मेजर ब्लेयर रीड ने गद्दी पर बिठाया था। तो श्री सिंह के बाद उनके छोटे भाई गोपाल सिंह गद्दी पर बैठे थे। ठीक है, आपको याद रखना है ये। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें। कुल्लू रियासत के राजा अजीत सिंह के किस चाचा ने कांगड़ा और मंडी के राजाओं की मदद से कुल्लू पर आक्रमण कर दिया और अंत में मंडी के राजा की दगाबाजी के कारण हार गया? Which uncle of Raja Ajit Singh of the princely state of Kullu attacked Kullu with the help of Rajas of Kangra and Mandi and was finally defeated due to treachery of the Raja of Mandi. तो ऑप्शन है किशन सिंह, झगड़ सिंह, हीरा सिंह या फिर लाल सिंह। तो दोस्तों फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन ए किशन सिंह। तो किशन सिंह कौन थे? अजीत सिंह के चाचा थे। तो कुल्लू के राजा अजीत सिंह जो है उनके चाचा किशन सिंह ने कांगड़ा और मंडी के राजाओं की मदद से कुल्लू पर आक्रमण किया था। ठीक है, और मंडी के राजाओं से दगाबाजी के कारण वो हार भी गए थे। तो आइए उनके बारे में कुछ एक चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं।
तो दोस्तों बात करें किशन सिंह या फिर अजीत सिंह की, तो अजीत सिंह के शासनकाल की बात करें तो 1816 से लेकर 1841 तक जो है अजीत सिंह का शासनकाल रहा था। और विक्रम सिंह जो है, विक्रम सिंह की विवाहिता रानी की कोई भी संतान नहीं थी। तो उसकी मृत्यु कब हुई? 1816 में हुई। उसके उपरांत क्या है, विक्रम सिंह की जो रखेल हुआ करती थी उसके पुत्र थे अजीत सिंह, तो उनको गद्दी पर बैठाया गया, ठीक है। तो 1816 में जो है अजीत सिंह गद्दी पर बैठे और राजा अजीत सिंह के समय जो है 1820 में विलियम मूरक्राफ्ट ने जो है कुल्लू की यात्रा भी की थी। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि विलियम मूरक्राफ्ट ने किस राजा के समय जो है, किस राजा का शासनकाल था जब कुल्लू की यात्रा की थी, तो राजा अजीत सिंह का शासनकाल था उस समय। तो दोस्तों वो कुल्लू की यात्रा करने वाले जो थे पहले यूरोपीय यात्री थे। और राजा अजीत सिंह के चाचा जो हैं किशन सिंह ने कांगड़ा की मदद से कुल्लू पर आक्रमण किया था। राजा अजीत सिंह ने मंडी की सहायता से किशन सिंह को पराजित कर बंदी बना लिया था। तो ये भी आपको याद रखना है कि राजा जो अजीत सिंह है उन्होंने मंडी की सहायता से किशन सिंह को पराजित कर उन्हें बंदी बनाया था। और काबुल के अमीर शाह सूजा जो हैं कुल्लू में शरण ली थी, जिससे रणजीत सिंह नाराज हो गए थे, ठीक है। और दंड स्वरूप जो है अस्सी हज़ार रुपये की उन्होंने मांग की थी। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है, इम्पॉर्टेंट है और आपको पता होना चाहिए। 1840 में जब कुल्लू पर आक्रमण कर राजा अजीत सिंह ने कुल्लू रियासत को खदेड़ दिया था। तो ये भी याद, याद रखना है कि जनरल वंचूरा ने जो है मंडी के साथ 1840 में कुल्लू पर आक्रमण कर अजीत सिंह को कुल्लू रियासत से खदेड़ दिया था। तो कब हारे थे? 1840 में। किसके द्वारा? जनरल वंचूरा के द्वारा वो हारे थे, ठीक है। तो राजा अजीत सिंह ने फिर ब्रिटिश जो सरकार है सांगरी, ठीक है, वहाँ पर उस रियासत में शरण ली थी, जहाँ उनकी मृत्यु कब हुई? 1841 में उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये कुछ चीज़ें थी राजा अजीत सिंह से रिलेटेड, राजा अजीत सिंह से रिलेटेड आपको जो पता होनी चाहिए। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कांगड़ा के किस क्षेत्र के राणा ने पानी का मार्ग खोलने के लिए अपनी बहू की बलि दी थी? तो दोस्तों ये स्टोरी वैसी ही है जैसे बिलासपुर में भी हुआ था, जहाँ पर रेणुका कुंड बना था, वहाँ पर भी क्या है, राजा ने पानी के लिए अपनी बहू की बलि दे दी थी, ठीक है। तो इस पर एक गाना भी बनाया गया है कांगड़ा से रिलेटेड, जो बहू की बलि दी गई थी। तो वैसी ही सेम सेम सिमिलर स्टोरी है। तो बात करते हैं किस क्षेत्र के राणा ने, ठीक है, the Rana of which region of Kangra is said to have sacrificed his daughter in law to open a water channel. तो गड़ोह, खनियारा, पालम या फिर चंडी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी खनियारा जो है, खनियारा के राणा ने पानी के लिए जो है अपनी बहू की बलि दे दी थी। तो ये आपने याद रखना है, एलाइड में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आइए अगले क्वेश्चन की बात करें। भागल रियासत के किस राजा को मंडी के राजा सिद्ध सेन ने धोखे से मार दिया था? Which king of the princely state of Bhagal was freshly killed by Raja Siddh Sen of Mandi? Raghunathpal, Dalelpal, Prithipal या फिर मानपाल। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है पृथ्वीपाल। तो भागल रियासत के पृथ्वीपाल जो है मंडी के राजा सिद्ध सेन ने उन्हें धोखे से मार दिया था। ठीक है, तो सिद्ध सेन के शासनकाल की बात करें तो 1684 से लेकर 1727 तक जो है इन्होंने शासन किया। मंडी के राजाओं में सिद्ध सेन एक योग्य एवं कुशल योद्धा जो है माने जाते थे दोस्तों। तो सिद्ध सेन के शासनकाल में जो है गुरु गोविंद सिंह मंडी भी आए थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि किसके शासनकाल में जो है गुरु गोविंद सिंह मंडी आए थे, तो सिद्ध सेन के ही शासनकाल में आए थे। तो सिद्ध सेन ने दोस्तों बंगाहल में जो है राजा पृथ्वीपाल की हत्या जो की थी, हत्या दमदमा महल के भीतर करवा दी थी। तो ये भी पूछा जाता है किस महल के भीतर करवाई थी, तो दमदमा महल के भीतर जो है पृथ्वीपाल की उन्होंने हत्या करवाई थी। और सिद्ध सेन ने 1695 में जो है सरखपुर किला भी बनवाया। सिद्ध सेन ने गणेश, त्रिलोकीनाथ मंदिर, पंचवक्तर मंदिर, सिद्ध जालपा मंदिरों का भी निर्माण करवाया। तो ये भी आपको कुछ चीज़ें हैं पता होनी चाहिए सिद्ध सेन के बारे में। और सिद्ध सेन ने अपने पिता के जो रखेल पुत्र मियाँ जप्पू को अपना वजीर नियुक्त किया था, जो एक कुशल प्रशासक और चतुर राजनीतिज्ञ माने जाते हैं। तो ये कुछ चीज़ें थी जो हमें डिटेल में डिस्कस करनी थी। अब आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। ए ओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की कल्पना शिमला शहर की किस इमारत में की थी? In which building of Shimla town did A O Hume imagine the establishment of Indian National Congress? तो इमारतें हैं दोस्तों, पहला Peterhof, Rothney Castle, Red Roof या फिर मैनर हाउस। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? रोथनी कैसल, ऑप्शन बी जो है राइट आंसर है। इसके बारे में कुछ चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो जो ना उन्नीसवीं शताब्दी है, उन्नीसवीं शताब्दी में जो रोथनी कैसल जो है बना था, ठीक है, जिसे सबसे ज़्यादा याद किया जाता है। इसे भूतपूर्व मालिक, इसके जो भूतपूर्व मालिक थे कौन थे? एओ ह्यूम के चलते जो है जाखू स्थित, जाखू में है आपका रोथनी कैसल, शिमला के जाखू में रोथनी कैसल का निर्माण हुआ था। कब? 1838 में। तो 1838 में हुआ था आपके रोथनी कैसल का निर्माण। तो इसके पहले सचिव जो थे डॉक्टर कार्टे थे। वर्ष 1843 में यहाँ शिमला बैंक कॉरपोरेशन का कार्य शुरू किया गया था, लेकिन 1851 में यहाँ से बैंक हटा दिया गया और बैंक के ही एक कर्मचारी को जो है आर्नल ने 1854 में इसे खरीद लिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आशियाना सजाया गया एओ ह्यूम ने। तो एओ ह्यूम जो है यहाँ रहा करते थे, जिन्होंने आगे चलकर क्या है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। और एओ ह्यूम ने ही वर्ष 1867 में 1867 में जो है इसका नाम रोथनी कैसल कर दिया था। और यहीं रहते हुए भारत सरकार के तत्कालिक सचिव एओ ह्यूम के दिमाग में पार्टी गठित करने का विचार उपजा और कांग्रेस पार्टी की स्थापना के संबंध में कई महत्वपूर्ण जो बैठकें हैं वो भी रोथनी कैसल में हो चुकी हैं। तो ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं हिमाचल प्रदेश के कितने नगर निगम कार्यालय हैं। How many municipal corporation offices are there in Himachal Pradesh. तो ऑप्शन है दोस्तों वन, फाइव, सिक्स या थ्री। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी फाइव। हिमाचल प्रदेश में कुल पाँच नगर निगम कार्यालय हैं। इसमें से जो है शिमला में है, धर्मशाला में है, पालमपुर में है, मंडी में है और सोलन में है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश का पहला नगर निगम कब बना था? 1851 में बना था। 1851 में पंजाब सरकार ने इसे गठित किया था, ठीक है। तब इसमें कुल कितने सदस्य थे? तो 19 सदस्य इसमें कुल हुआ करते थे, जिनमें से सात अधिकारी थे, बारह गैर अधिकारी होते थे और इन बारह गैर अधिकारियों में से तीन सदस्य को सरकार चुनती थी, जबकि बाकी नौ सदस्य जो है चुनकर आते थे। इसके अलावा चार सदस्य जो है पदेन सदस्य माने जाते थे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। आइए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 1951-52 ईस्वी में गठित पहली हिमाचल विधानसभा में मनोनीत सदस्यों की संख्या कितनी थी? What was the number of nominated member in the first Himachal legislative assembly constituted in 1951 and 52? तो ऑप्शन है शून्य, एक, दो या तीन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो है ऑप्शन सी दो। तो उस समय जो है मनोनीत सदस्यों की संख्या कितनी थी? दो थी। कब बात? 1951 और 52। वहीं बात करें वर्तमान समय में हिमाचल प्रदेश में 68 विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र है। इन 68 विधानसभा क्षेत्रों में से 20 विधानसभा क्षेत्र जो है आरक्षित हैं और 17 विधानसभा क्षेत्र जो है अनुसूचित जाति और तीन विधानसभा क्षेत्र जो है अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित हैं। और दोस्तों कांगड़ा जिला जो है, कांगड़ा जिले में प्रदेश विधानसभा की सर्वाधिक पंद्रह निर्वाचन क्षेत्र हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। और जो जयवंत राम है फर्स्ट पहले विधानसभा के अध्यक्ष बने थे। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अपंगों हेतु विशेष रोजगार कार्यालय हिमाचल प्रदेश में कब स्थापित किया गया? When was the special employment exchange for handicapped established in Himachal Pradesh? 1976, 1986, 1977 या फिर 1967। तो दोस्तों अपंगों के लिए जो है विशेष रोजगार कार्यालय हिमाचल प्रदेश में खोला गया था। तो ये बात की जा रही है कि कब इसे खोला गया था। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए 1976 में जो है अपंगों हेतु जो है विशेष कार्यालय जो है खोला गया था। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले में फ्रूट डेमोन्स्ट्रेशन फार्म कहाँ है? Where is the fruit demonstration farm in Una district of Himachal Pradesh? तो ऑप्शन है सलोह, अंजोली, झलेरा या <clears throat> या फिर पूबोवाल में। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए सलोह। तो सलोह में है ऊना जिले के फ्रूट डेमोन्स्ट्रेशन फार्म। तो ऊना में जो है ड्रैगन फ्रूट को भी उगाने की बात जो है चल रही है। तो काफ़ी चीज़ें हैं आपको याद रखनी है। फ्रूट डेमोन्स्ट्रेशन फार्म की बात की जाए तो वो है सलोह में। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी होगी। मैक्सिमम जो क्वेश्चन थे वो पिछले जो अलाइड के एग्ज़ाम्स हैं उससे लिए गए हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं इस पॉइंट ऑफ व्यू से। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब के लिए कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। थैंक यू दोस्तों।